Electric shock and its management, विद्युतघात एवं उसके प्रबंध। vidyut jhatka lagne ke karan। उच्च विभवी विद्युत तार के संपर्क में आने पे अपने को विद्युत झटका लग सकता है। निम्न विभवी विद्युत वाली खुली तार के संपर्क में आने पे विद्युत झटका लग सकता है। विद्युत कनेक्शन करते समय फॉल्ट आने पर तथा लापरवाही से भी विद्युत झटका लग सकता है। झटका लगने से नुकसान, घातक हृदय पक्षाघात, फेफड़ों का पक्षाघात जिसे श्वास रुक जाता है, जलने के घाव त्वचा पर अथवा शरीर के अंदर हो जाते हैं। management, यदि संभव हो तो सबसे पहले बिजली की सप्लाई को काट दे या प्लग को बाहर निकाल दे। उसके बाद बिजली के संपर्क को घायल व्यक्ति से हटा दे। ध्यान रहे, घायल व्यक्ति और तार को छूना नहीं है। घायल व्यक्ति को हाई टेंशन लाइन से हटाते समय सूखी लकड़ी, सूखा कपड़ा या रस्सी की सहायता लेनी चाहिए। घायल व्यक्ति को साइड में एक जगह ले जाकर प्राथमिक उपचार करना चाहिए। प्राथमिक उपचार में ध्यान रहे, घायल को कभी पीने का पानी ना दे, जले के घाव पर ठंडा पानी डाले और उस पर पट्टी मरहम करें। उसको उल्टा लेटाकर उसकी पीठ पे दबाव डाले जिससे उसका सांस बाहर निकले, फिर हाथ को छोड़ दे, फिर श्वास अंदर लेने दे, फिर दवाई एक प्रक्रिया बार बार दोहराते रहें। प्राथमिक उपचार की दूसरी विधि, घायल को सीधा लेटा दे, अपने दोनों हाथ घायल की छाती पे रखे, दबाव डाले जिससे उसका सांस बाहर निकले, फिर दबाव छोड़ दे जिसे श्वास अंदर ले। ये प्रक्रिया बार बार दोहराते रहे। इसके बाद घायल को नज़दीकी अस्पताल में एंबुलेंस की सहायता से पहुंचाए या घर पे प्राथमिक उपचार के लिए डॉक्टर को बुलाए, उसके बाद नज़दीकी अस्पताल में ले जाए। विद्युत कार्य करते समय निम्न सावधानियां रखनी चाहिए। लो वोल्टेज विद्युत तरंग पर काम करते समय पेशेवर की सहायता ले। लकड़ी को चौकी पर, अखबार के बंडल पर या रबड़ के पायदान आदि पर खड़े होकर ही काम करें। अचालक औजारों का ही प्रयोग करें। यदि रबड़ के दस्ताने उपलब्ध हो तो उनका प्रयोग करें। हाई वोल्टेज विद्युत तरंग में जितना संभव हो विद्युत तार से दूर ही रहे। दोस्तों, हमारे YouTube channel tech study point RJ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।